सूप्रभात बच्चो आप सब कैसे हो आशा करती हूँ आप सब मजे में होंगे तो बच्चो आप सबी अपनी हिंदी की पाठ्थे पुस्तक सुनहरी दूप का पाठ नमबर 13 है खोलें जो की पेज नमबर 68 पर है आज हम अंकी मात्रा पढ़ेंगे सबसे पहले इस मात्रा का उच्चारन और वर्णों के साथ इसका प्रियोग सीखेंगे तो आए शुरू करें यह है अंग और यह है अंकी मात्रा यह मात्रा वर्णों के उपर बिंदी के रूप में लगाई जाती है तो आए वैंजन के साथ अंकी मात्रा का प्रियोग देखते हैं क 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 ग तो आओ सीखें अंकी मात्रा तो आए शुरू करें अंकी मात्रा अंगूर ह, ह को अंकी मात्रा हंस ग, घ को अंकी मात्रा गंटी ब, ब को अंकी मात्रा बंदर प, त, त को अंकी मात्रा तंग, पतंग आये अंक की मात्रा वाले कुछ और शब्द सीखते हैं बच्चो अपनी किताब में अंगुली रखकर मेरे साथ साथ पढ़िये अंक, रंग, पंख, संग, अंत, पंजाब, जंडा, चंदा, ठंडा, कंघा, खंबा, गंदा, मंजन, मंगल, कंचन, जंगल, कंगन, संत्रा बच्चो आप सबने देखा और सुना अंक की आवाज हमेशा नाक और मुँ से निकलती है तो जब भी किसी भी मात्रा की द्वनी नाक और मुँ से निकले तो हम अंक की मात्रा का प्रयोग करते हैं हम अंक को अनुस्वर भी कहते हैं तो आएए बच्चो बोल-बोल कर पढ़ते हैं सबी बच्चे अपनी किताब में अंगुली रख कर मेरे साथ साथ पढ़ें संजय सुभ आठ बजे उठा मंजन करके ठंडे पानी से नहाया कंगे से बाल ठीक किये कंचन के संग मंदिर गया शंक बजाकर पूजा की घंटा बजाया फिर वे बाहर आये कंचन ने रंग बिरंगे सुन्दर कंगन खरीदे तो आये बच्चो अब इस कारे को देखते हैं सही स्थान पर अंग की मात्रा लगाओ तो बताये बच्चो इसमें अंग की मात्रा कहां पर लगेगी? गटा घर तो बताये बच्चो क्या होता है? घंटा घर घर को अंग की मात्रा घन घंटा घर तो बच्चो इसी तरहें आपको इन सब पर अंग की मात्रा लगाकर नया शब्द बनाना है तो आये अब ग्रह कारे देखते हैं नमबर एक चित्रों को उनके नाम से मिलाओ बच्चो आप सब को यह कारे अपने घर पर करना है चित्र पहचान कर उनके नाम लिखो तो बच्चो आपको इन चित्रों को पहचान कर उनके नाम यहां लिखने हैं नमबर तीन प्रश्णों के उत्तर लिखो बच्चो जैसा की आपको इस पाठ में पढ़ाया गया है उसी में से इन प्रश्णों के उत्तर देने हैं आठ बजे कौन उठा तो बच्चो आठ बजे कौन उठा संजय इसी तरह से आपको इन प्रश्णों के उत्तर लिखने हैं नमबर चार जोड कर नए शब्द बनाओ मंजन अंगूर तो बच्चो आपको इन शब्दों को जोड कर नए शब्द लिखना है तो बच्चो आपको इन शब्दों को जोड कर नए शब्द लिखना है तो बच्चो आज हमने अंकी मात्रा को अच्छे से पढ़ा और समझा बच्चो आपको इस पाट को दोहराना है और इस ग्राकार्या को घर पर करना है धन्यवाद